हलो एब्रिवन स्वागत है आप सभी का अड़ा 24 7 के शामदार आई एस प्लैटफॉर्म पर मेरा नाम है रुद्र गौतम और आज के सेग्मेंट में हम लोग पार्ट 5 के बारे में बात करने वाले डेली मेरी ये जो एनवार्मेंट एकोलोजी की क्लास आपको मिलती है हमेशा याद रखेंगे आपको डेली मेरे साथ लाइव जुड़ना है वन पीम पर और इसी प्रकार से साइंस एंट टेकनोलोजी की अधी क्लास देखनी है डेली जो सुभे का समय है 11 एम वहाँ पर आप क्लास जॉइन करेंगे एम सी क्यूज और प्रेक्टिस जो करनी हमको एनवार्मेंट और साइंस की तो वो आप मेरे साथ 9 पीम पर जुड़ेंगे ये है क्लास फिफ्ट और मैं करवा रहा हूं आपके बेसिक कॉंसेप्ट जो एनवार्मेंट एकोलोजी है उसके बेसिक कॉं मेगजीन है और न्यूस पेपर्स में जो भी इंपॉर्टेंट डेटा आए हैं उन सभी को हम करेंगे एक बज़े डेली डिटेल में आपको यहां पर क्लासेज मिलने वाली चलिए शुरुवात करते हैं आप सभी का स्वागत है अड़ा 247 के शांदार प्लैटफरम पर और हाँ आज का जो टॉपिक है वो यह है एंवार्मेंट हैबिटाट एंड इकोसिस्टम हमारा जो टॉपिक है आज का वह हैंवार्मेंट हैबिटाट इकोसिस्टम और यह आने वाले दो-तीन दिनों तक यह टॉपिक हम लोग कवर करेंगे हम लोग एक एक टॉपिक को कवर करेंगे और हाँ डेली इन ही टॉपिक्स के अंदर आमको mcqs भी मिलेंगे तो आपको क्लास के साथ-साथ mcqs भी सॉल्व करवाए जाएंगे ताकि आप उन्हें भी क्या करें अच्छे से जब हम लोग टॉपिक के साथ mcqs करते हैं तो कॉंसेप्ट की क्लारिटी भी ज़्यादा मजबूत हो जाती है यस और नो है न चली तो यहां पर देखिए अड़ा 24-7 की मदद से आप लोग कर सकते हैं तयारी और यूपिस्ट का महापैक आपको 8700 में मिल जाएगा कूपन कोड लगा देना वाई 583 और यह जो फैसिलिटी है यह जो बैनिफिट है वो केवल और केवल आज के लिए है कल से यह बंद हो जाएगा ncrt के कोर्स जो 999 क मिलते हैं आपको आज यह कोर्स लगबग 420 में मिल रहा है तो आप इस कोर्स में भी अन्रोल कर लीजे 200 घंटे के लाइव क्लासेज है और जो आंसर राइटिंग का बैच है यह लगबग आपको 5500 रुपे में लमसम मिल जाएगा और जो भी कोर्स आप कर पर्चेस करें आज विशेश है इसलिए आप लोग इसमें आज का अन्रोल कर लीजे महापैक में आपको सारे बैचेस एक जगे मिल जाएंगे यह वह बैचेस के लिस्ट है आप लोग अगेन वाइफाइव इट्री का प्रयोग करके किसी भी कूपन कोर्स में एना अप अप्लाई कर सकते ह और हां किसी भी जो यह ऑप्शनल कोर्स हैं जिनको भी आप लेना चाहते हैं उनमें भी आप वाइफाइव इट्री का प्रयोग करके अन्रोल कर सकते हैं चलिए शुरुआत कर देखिए एन्वायरमेंट पर मैंने काफी हद तक आपको बेसिक बाते बता दी हैं तो एन्वायरमेंट में मैं आपको सभी चीज को एक ब्रीफ देखे और इस पूरे टॉपिक को एक के बाद एक अगली जो क्लासेज होंगी वो बिलकुल को रिलेटेड होंगी और इसी लि ना तो एन्वायरमेंट के बारे में मैं आपको बता चुका हूं कि यह बायोटिक और यहाँ पर नेच्रल कॉम्पोनेंट होते हैं जैव और अजैव है ना और यहाँ पर जब अजैव की बात करें तो लाइटिनिंग म्रदा तोईल यह बायोटिक में हमारे जो पेड़ कौन से एबायोटिक है फुलित खोकर ने बहुत अच्छा थम्जब किया है थैंक्यू यह बिल्कुल नए प्रकार का इमोजी भेजा है खुश्बू गुड़ी गुड़ाफ्टरनून सपना ठाकुर गुड़ाफ्टरनून प्रकाश गुड़ीवन नहीं गुड़ाफ्टर तो यह तो यह स्टेट्मेंट है एक ऐसा स्टेट्मेंट है जो आप है ना मेंस में कोट कर सकते हैं कहीं पर कि all the organism depends on environment to carry out their natural life processes meet their physical requirement और उसके लिए वह भोजन उर्जा पानी ऑक्सीजन और शेल्टर के लिए हमारे पर्यावरन पर निर्भर करते हैं आप कैसे हो my favorite teacher मैं बहुत अच्छा हूं पिटा आप कैसी हैं आप लोग सभी कैसे हैं और जितना हो सके आज आपको मैंना एक भ्रह्म ग्यान देता हूं do you want to take that भ्रह्म ग्यान आप क्या उस भ्रह्म ग्यान को प्राप्त करना चाहते हैं पढ़ते पढ़ते क्यों ना भ्रह्म ग्यान भी लिया जाए तो मेरा मन कर गया चलिए बताता हूं हमेशा याद रखेंगे चीजों में किताबों में स्क्रिप्चर्स में हर एक बुक में अलग-अलग बाते लिखे गई हैं लेकिन जिस व्यक्ति ने एक बेसिक आधार बूद ग्यान प्राप्त करके एक जो कॉंसेप्ट होता है ना अहम भ्रह्मासमी मैं ही भ्रह्म हूं और इसी भ्रह्म का ज्यान जो है यदि आप अपने अंतर मन में करेंगे एहम भ्रह्मासमी इस प्रत्वी पर पाए जाने वाले सभी प्राणी मात्र में वो शमता है कि वो खुद भ्रह्मा भ्रह्म सरवग्य हो सकते हैं लेकिन केवल किताबों पर डिपेंडेंट होके नहीं अंतर मनन करने के आवशकता और यह यूपी एसी एक्जाम भी ऐसा ही कुछ है कि आपको अंतर मनन करना होगा अंदर से आपकी आत्मा में चिंगारी पैदा करनी होगी वो ज्वाला पैदा करनी होगी जिसमें आपके अंदर से ओजस्त्व निकल रहा है बाहर से ज्ञान प् कॉंसेप्ट पर आप हमेशा याद रखेंगे तो यहाँ पर यहाँ पर अहम भ्रहमासमी याद रखना और हाँ पर्रयावरण की जो आवश्यक्ता है वह यह है फूड एनरजी वाटर ऑक्सीजन और शेल्टर इस सब के लिए और्गिनिजम पर्रयावरण पर डिपेंड करते ह क्वरिट बनाएं रखना लेकिन हाँ अब हम लोग समस्दार हो रहे हैं पहले हमने पॉल्यूशन किया ता फिर हमने सोलर पैनल और अनरजी से इलेक्रिसिटी जनरेट करना स्बीकित कर दो प्राकर्तिक है प्राकर्तिक है यस और न फिरे परसदीन है कि user environment day कब किया जाता है विल्टेल मी वर्ल एन्वार्मेंट डे कब सेलिप्रेट किया जाता है, गुड आफ्टनून निधुबाला, गुड आफ्टनून शशांक मौरे, मौनिश शर्मा, गुड आफ्टनून बेटा, गुड आफ्टनून, चलिये, यहां तक सारी बात क्लियर हुई आपको, habitat से उसकी शुरुवात हुई थी habitat का मतलब होता है आवास और मैंने आपको एक टर्म समझाय था और वो टर्म क्या था इको लौजी, can you recall that, इको का मतलब ही habitat था, habitat, मतलब आवास और लौजी का मतलब अध्यन, मतलब अध्यन, आवास का अध्यन, यही क्या है, आवास का अध्यन, है तो habitat है, प्रकार्ट के जो आवास है वह सभी मिलकर एक एंवार्मेंट को बना रहे हैं रिशी कुमार बहुत बढ़िया फुलित खोकर बहुत बढ़िया पांच जून को हम एन्वार्मेंट डे सेलिब्रेट करते हैं गुड वेरी गुड चलिए बहुत बढ़िया तो सबसे पहले बात आ रही है है बिटाट की आपको टॉपिक तो ध्याने नहीं मैंने का से शुरू किया बात सारी कहानी का से शुरू किया देख लीजिए आज का ज इट इज अ लाइव क्लास तुरंत आपके स्ट coping उस्टेटमेंट को रस्पांड गर रहा हूं और आपको मेरी कभी रिकॉर्डट क्लास मिलेगी भी नहीं कभी भी मेरी क्लास रिकॉरड आपको मिलेगी भी नहीं है मैं अट्डाट 24 7 में हमें ऐवन संडे को मैंने जब जॉइन किया है तब से एक भी संडे मेरा मिस्नी हुआ है 24 इंटू 7 अड़ा 24 7 का नाम है 24 इंटू 7 में 24 7 में रहा हूं मैंने आज सक संडे की भी छुट्टी नहीं लिए तो मेरी आपको नॉर्मली कभी फेक लाइब नहीं मिलेगा प्रणाम सर नमस्कार युआ ग्रेट अमि लिए लेकर अब देखिये यह जो टॉपिक एन्वार्मेंट हैबिटाट इकोसिस्टम तो यहाँ पर हम लोग अभी हैबिटाट की बात कर रहें आज हम लोग बेसिक बेसिक डेफिनिशन छोटी-छोटी क्रिस्प डेफिनिशन के बारे में बात करें ताकि आपका एक बेसि स्पीशिस शेरिंगे हैबिटाट अंदस हैव दसेम एड्रेस और यह स्पीशिस फॉरेस्ट रिवर लेक अलग-अलग जगह पर हैबिटाट से आवास है है ना सिंगल हैबिटाट में भी कॉमन फॉर मोर देन वन ऑर्गनिसम एक ही स्थान पर एक से जादा जीव जनतू रह स्थार्ण के रहे हैं इसमें लगातार यह करम चलता चला जा रहा है लगाता रिक्रंट क्रम चलता चला चला जा रहा है चलता चला जा रहा है इस इट क्लियर सारी बात क्लियर है है ना चलिए आगे बढ़ते हैं आवास वह भॉतिक वाता होने जिसमें जीव रहता है एक बार पढ़ लेते हिंदी में भी जो हिंदी वाले बच्चों को नहीं समझ में आयो कई निवास इस्थान पर्रयावरन मनाते से बहुत सारे अलग-अलग habitat ज्यान से सुनना एक एक पॉइंट इंपोर्टेंट अलग-अलग-अलग-अलग-अलग-अलग-अलग-अलग-अबिटार जैसे आर और आद समद्य केरा ऐसे ед्यौरेंट बेस्तों सकता है और हो सकता है उनके आउश्चकताई भी समान हों और असलिए जीवों में competition भी होता है अलग-अलग पेड़ पौदे nutrition को यूज़ कर लेते हैं तो एक पेड़ पौदा यदि ज्यादा nutrition को absorb करता है तो दूसरे को फर pressure आ जाता है तो यह एक ही जगह पर जो है कई सारी आउशक्ताओं को पूरा करते हैं और यह सारी बात आपको पता चल गयोंगी यह है अलग-अलग हैबिटाट का यह बहुत ही सुंदर सा और यह पर हम रह रहे हैं आवाज आवास तो वही है और इकोश जो है वह रूट वर्ड़ मूल शब्ड़ है ओएकोस जिसको ऑई-कोस कैसे लिखते है ओएकोस यह शब्द इसका मतलब होता है आवास या फिर हैबिटाट फाम्स फाम्स जो फाम्लेंड से घर में लवनी अम्रदा है वह अपने आप में अलग प्रकार का है ट्रॉपिकल रेंफॉरस्ट सवाना ओशियन तो अलग अलग प्रकार के यह यहां पर पाए जाने वाले जीव जनतों की अपनी अलग प्रॉपर्टीज करेक्टरस्टिक्स होती है उनके शरीर का चाल ढाल उनके शरीर के अंगों की बनावत वगेरा सब कुछ अलग अलग हो सकती है क्योंकि उन्होंने अपने हैबिटार्ट में रहने के लिए अपने दिसेंबर को ही 16 डिसेंबर को ही हम क्यों ओजोन दिवस मनाते हैं मुझे इस प्रश्न का आंसर कौन देने वाला है मुझे हमेशा से मुझे हमेशा से इंटेलेक्च्वल स्टूडेंट जो पढ़ाई में बहुत अच्छे वह बहुत अच्छे लगते हैं और इवन मैं अपने दिल से उनका सम्मान करता हूं प्यार नहीं मैं सम्मान करता हूं क्योंकि मेरा भारत यदि इसी प्रकार से बढ़ेगा आपके जैसे अच्छे कोई बात आ रही है आप प्रश्णों को लगातार चैट पर हेलो हाय करते रहें बताईए कोई प्रश्ण है तो पूछते रही है चलिए तो अब चुंकि मैंने बोला था हैबिटार्ट पढ़ेंगे एको सिस्टम पढ़ेंगे और एन्वार्मेंट पढ़ेंगे परस्टन फ आइन वार्मेंट डॉस्प्रेस आफ लाइफ ज़ाए लिव अावन जाई चलिएर। अवर्मेंट बंॉर्मेंट ऑट औरिन ओल एक नुभरा से सूना और हैबिटार्ट सभी हैबिटार्ट एक प्रकार के एन्वार्मेंट इन वार्मेंटartet बट औल दी मतलब इसका जो वन डाइग्राम बनेगा ऐसे कुछ बनेगा है बिटार्ट है बिटार्ट को हमने अंदर लखा अंदर वाले सर्किल में एन्वार्मेंट को यह बड़ा वाला सर्किल यह बस इतना याद रखेंगे तो यह statement आपको याद रजाए यह statement आपको याद रजाए तो सभी habitat एनवार்मेंट ए लेकिन यह वाला environment त Are not habitat और habitat में जीवन होता है life होती है क्योंकि वहाँ पर स्पीशीज जीव जनतु प्रजातिया पाई जाती है है और हैबिटाट में हमेशा एक प्रजाती की प्रात्मिक्ता होती है की स्टोन स्पीशीज जिने कहते हैं इंपॉर्टेंट प्रजातियों की प्रात्मिक्ता होती है बट एन्वार्मेंट में हम सभी प्रजातियों को इन जनरल देखते हैं सभी प्रजात्य जनरल होटी है इबिटाट में किसी एक पर्टिकुलर पर्टिकुलर स्पीशीज के हम हैबिटाट या आवास की बात कर रहे होते An environment could be a preference of many species एक particular environment जो उसके आसपास परी प्लस आवरन Environment का मतलब क्या है? परी प्लस आवरन मतलब यह हुआ कि एक species अपने चारोर एक आवरन को चाती है और उसके लिए उसको जो basic need आवशकता है उसकी पूर्ती के लिए जल, वायू, पानी, फूड, एनरजी यह सब मिल पाए तो हो सकता है कि एक प्रजाती की प्रात्मिक्ता हो कि उसको इस प्रकार का environment मिले आम तोर पर पर पर्रयावरन एक निवास इस्थान के गुनों को नियंतरित करता है क्योंकि environment जो term है वो broader term है habitat shorter term है environment पूरे के पूरे उसके environment को क्या करती है मतलब govern कर सकती है कि वही कैसा habitat हो क्योंकि environment जो है न अलग-अलग material minerals इत्यादी provide करने कोशिश करेगा habitat is it clear सारी बात clear है आपको सारी चीज़े clearly visible है या नहीं है यस और नू ठीक है चलिए अब आगे बात कर रहे हैं तो difference क्या होता है habitat और ecosystem habitat और environment में environment is broader term habitat छोटा term environment सभी चीजों को govern करता है है न यह बात आपको छोटी सी याद रहे हाँ यह this is the absolutely correct answer वह यह था कि जो एक बहुत important topic जिस पर हम लोग discuss करेंगे कभी क्योंकि environment में पढ़ना है 16th of September 1987 बहुत ही बढ़िया यही मैं answer चाहरा था 12 September 1987 16 September 1987 के दिन ही हमने Montreal protocol Montreal protocol that is very important protocol और यह एक ऐसा convention था यह एक ऐसा प्रोटोकॉल स्थापित किया गया एक मात्र एस प्रकार के प्रोटोकॉल या convention के लो या फिर ट्रेटी के लो जिसको 100% सभी देशों ने अक्षरस पालन किया है वो है Montreal protocol Montreal is one of the city in Canada Montreal कहां का शहर है Canada का शहर है और वहां पर कनाड़ा में यूरोपियन देशों ने और अमेरिका ने जो आर्किटिक देश हैं उपर वाले नॉर्दन वाले देश उनको यह बात समझ में आ गई कि जिस प्रकार से हम प्रशीतक रेफ्रिजरेटर और एसी त्यादी में हम जिस प्रकार से एसी वगरा का प्रयोग कर रहे हैं यहाँ क्लोरो फ्लोरो कार्बन को लगातार एमिट कर रहा है और यही क्लोरो डेवलब्ड नेशन्स वह सभी क्लोरो फ्लोरो कार्बन को पूरी तरह से बैन कर देंगे संदोहजार में और जो विकासील राष्ट्र जैसे भारत जैसे चाइना जैसे देश वह 2010 में उन्हें यह European और डेवलब्ड नेशन मदद करेंगे help करेंगे और इस help की मदद से इस help की मदद से 2010 तक आते आते सभी विकासील राष्ट्र विक योगि आसा नहीं हो सकता आप सोचें कि सर के ऐसा नहीं हो सकता कि आप सोचें कि जब हम लोग पर्यवरन की बात कर रहे हैं हमारा प्रत्वी प्रत्वी के बहार यह ओजोन लेयर तो ऐसा क्लोहने नीचे वाले जो देश Here वह सभी वह दी क्लोहरो फ्लोहरोकार्बन निकान रहे हैं तो यह जीवनकाल बहुत लंबा है एक प्लोहरो कारबन का जो आनु 56 अन努 determined अजन को एक जो ऐसराब करने में मदब करता है तो वहां से परिकल्पना शुरू हुई और दो हजार पैतालिस आते आते वो बैन कहा हो गया विक्सित राष्ट सभी संदो हजार में और विकास शील राष्ट सभी 2010 में इस पर पूरी तरह से पाबंदी लगा देंगे बैन कर देंगे क्लोरो फ्लोरो कार्बन को और हुआ क्या देखे आगे क्या हुआ वो कहानी सुनिये मैं अभी लेकिन हम जितना जल्दी उसको रोक लेते उससे क्यूंकि हमारे पास क्या होता है कैल्कुलेशन नंबर्स के लिए पूरी चीज गनित लगाने के लिए हमारे पास सुपरकम्प्यूटर्स वगरा होते हैं मुस्intelligible jった s Сंद्धान लगा लिया था कि वया यह जो ख्लोरोकार्बन है वह भो है खतर नाख है ऑजोन डिपलीट जो हुरही थी वह या तो हु रही थी नौरदन वाले पार्ट से या फिर हुरही थि सौधन वाले पाथैंड है ना या तो रही थी नौरदन वाले से या फिर हो रही थी साउधन वाले पाथ से है ना और इन इन नॉर्धन और साउधन वाले पाठ्य म२का बोलते हैं पोलर स्ट्राटो स्ट्राटिक clouds और polar stratospheric clouds क्या होते हैं जो ध्रुविय ध्रुविय समताप मंडली बादल यह बादल जो है जो यहाँ पर ख्लोरो फ्लोरो कार्वन पर जो यह ठंडे इस्थान है उपर वाले नौर्थ वाले और साउथ वाले यहाँ पर पूरी तरह से क्या है और जोन का डिप्लीशन और सबसे बड़ा डिप्लीशन तो यहाँ पर दक्षिडी दुरूफ पर नौर्थ अमेरिका जो कॉंटिनेंट है पूरा जो नौर्थ अमेरिका महदूई पर इतना बड़ा छीद्र देखा गया और इस बिकॉज ऑफ पी एस सी पोलर स्ट्रस्फेरिक क्लाउट्स यहाँ पर ठंड ज़्यादा पड़ती है और यह मूस्ट फेवरेबल तो हो क्या रहा था कि या तो यूवी रेज जो की यूवी रेज से ओजोन हमें प्रोटेक्ट करता है या तो सौधन रीजन से या फिर नौर्धन रीजन से क्या हो रहा था यह यूवी कैंसर और इसकिन कैंसर होने की पूरी संभावना थी और इसी लिए यह एक ऐसा प्रोटोकोल ट्रैटी था मॉन्ट रियल प्रोटोकॉल जिसमें जिसमें क्या हुआ रूस ने भी हिस्सा लिया कैनेडा ने भी लिया यूरॉपियन देशों ने भी लिया क्यों क्यों कि वह अप पूरा जान और साथी साथ में वर्ल्ड लेवल पर ऐसी डिप्लोमेसी की कि सभी देशों को इन विक्सित राष्टों के पैसे से और इनकी बातों को मानना पड़ा तो इस प्रकार के यदि कंवेंशन आए जहां पर समग्र विक्सित राष्ट यदि अपना विल पावर दिखा थाो कि कहेंगा उस पुर्णेशन में यदी वो कोई भी बात रख रहे हैं और दिक्कत पता है और कि दिक्कत सारी यहीं आ रही है कि कभी जब भी हम लोग ना ग्लोबल वार्मिंग की बात करते हैं तो उस्ट्रेलिया कर लेता है और ये विक्सित राष्ट बएक कर लेते है तो actual में there can be no consensus किसी प्रकार की सर्व सहमती नहीं बन पारी तो आप याद रखना ये जो मैंने topic आप से बीच में discuss कर लिया है उसके पीछे reason ये है कि आपको इस topic की gravity समझ में आए कि यदि विक्सित राष्ट चाहें तो वो हर चीज को करवा सकते हैं लेकिन this is the hypocrisy of the developed nation ये विक्सित राष्ट्रों का पाखंड है कि वो actual में ऐसा होने नहीं देना चाहते दिक्कत सारी यहां है भारत देश अपनी बात को रखता है तो उसकी बात काटी जाती है डिप्लोमेटिकली उसको हटाया जाता है साइडलाइन किया जाता है तो आप समझ रहे हैं this is called the western hypocrisy इसे ही पस्चिमी देशों का पाखंड कहा जाता है क्या बोला जाता है इसे ही अम लोग western hypocrisy कह रहे है पस्चिमी राष्ट्रों का पाखंड भई एक बात थोड़ी सी यार आपसे मैं जादा बार नहीं कहूंगा क्योंकि मुझे भी पता है मैं भी इस बात को कहते कहते हैं बोर हो गया हूं अब कि यार यदि आपको वाकई में सेशन अच्छे लाइक भी कर दिया और प्लीज इफ यू शियर और लाइक द वीडियो डेफिनेटली बहुत सारे बच्चे हमारे वीडियो को देखेंगे तो प्लीज डू शेयर द वीडियो ना लाइक कर दीजे थाइंक यू सो मच आई तिंग यह बात समझ में आई होगी आपको है ना समझ पूर्ण है क्योंकि अल्ट्रा वायलेट विकिर्णों से सबसे हानिकारक रूप से अफ्शोर्शित होने वाला जो गुण है यह क्या करती है उसको डिप्लीट करती है कौन क्लोरो फ्लोरो कार्बन चली आगे बढ़े चली तो इस्टम की बात आ रही है यहां पर एक मिट यहां पर इस तोड़ा से को स मतलब आब अजब सिस्टम की बजोरेज के को श्री पॉस्टम धाँच्ट यह बहुत對了 इको सिस्टम को फंक्शनल या फिर कार्यात्मक इकाई क्यों कहा गया है क्योंकि हमारे जो सजीव और निर्जीव हैं उनके बीच में लगातार खनीज लवनों मिनरल्स और लगातार एनर्जी उर्जा का लगातार एक साइकल बना हुआ है लगातार एक साइकल बना हुआ है व और हमारे सराउंडिंग के एंवार्मेंट के एबायोटिक जीवों से भी यह इंटरेक्ट कर रहे हैं है ना हाँ प्रत्वी के ओजोन में लगबग 90 प्रतिशत समताप मंडल में हाँ वैरी गूड मेजर पार्ट जो है अच्छा एक बात याद रखना एक बात याद रखना ध् यह एक्च्छल में जहरीली गैस है और इसको ना पॉल्यूटेंट माना जाता है पॉल्यूटेंट कब जब हमारी ओजोन गैस जो है वो यदि शोब मंडल में होगे शोब मंडल जो हम जिसमें स्वास लेते हैं मतलब जो हमारा प्रोपोइस्फियर प्रोपोइस्पियर में जोन है तो एक और बात समचते हैं एक और समझते हैं एक और बात समझते हैं यह जो 30 किलॉमेटर से प्रत्थवी से 25 किलॉमेटर का जो दाइरा है 30 से 35 किलोमेटर का दाइरा this is the most favorite area यह सबसे important favorite area है 30 से 35 किलोमेटर का दाइरा यहां पर यहां पर क्या होता है सबसे ज़्यादा ओजोन परत यहीं पर सघन है concentration ही ज़्यादा है और ओजोन परत को जो measure किया जाता है उसकी सांधरता को वो dobson unit है dobson unit ओजोन परत की सांधरता को concentration को dobson unit में measure किया जाता है absolutely correct बबली जी स्वागत है आप सभी का सभी लोग video को share करते चलिए अच्छा लग रहा है आपके सभी दोस्तों तक पहुंचे वीडियो बिल्कुल जीरो से क्लास में शुरू किया आपके लिए environment ecology की चलिए तो ecosystem को इसलिए कहा जाता है functional unit क्योंकि लगातार producer consumer यह सब interact करते लगातार एक chain cycle में चलता रहता है चाहे equity ecosystem हो चाहे धरातल का लेंड हो सभी में लगातार यह nutrition और यह सब cycle चलती चली जाती यस और नो ठीक है is it clear और मैंने विटा question यह बताया है I have told की 30 से 35 degree 30 से 35 किलोमेटर जो है न प्रत्थवी से यहाँ पर ओजोन की maximum यह बात बूलिए मैं maximum concentration यह बात बूलिए न मैंने यह बात बूलिए कि maximum concentration जो है वो 30 से 35 किलोमेटर पे होता है is it clear चली अब बात आ रही है तो यह सब मैंने आपको बता दिया और हाँ if one part of ecosystem is damaged or disappear it has impact on everything यही सबसे important बात हम why we study ecology हम पारिस्थिति की तंत्र को पढ़ते क्यों है this is basic rational कि यदी ecosystem पर एक भी chain एक भी life cycle एक भी species कम होती है तो उसका effect पूरे ecology के life cycle पर पढ़ता है if one part of ecosystem is damaged or disappear it has an impact on everything else तो फिर सभी पर impact होगा everything else है ना is it clear चलिए तो आई तेंक यह सारी बात हिंदी English में आपको समझ में आगे होगी ecosystem क्या है क्यों इसे functional कहते क्यों इसे कार्यात्मत कहते क्यों यह एक साइकलिक रूप में चलता है यह बात आपको समझ में आगे होगी है ना चलिए अब बात कर रहे हैं अब बात कर रहे हैं अब बात कर रहे हैं प्लासिफिकेशन ऑफ दे ecosystem की जैसे ecosystem में अलग-अलग हो सकते जैसे forest grassland सबके अपने अलग-अलग फीचर है जैसे रिगिस्तान समझाम्पल उफ टरस्ट्रियल एको सिस्टम और वैसे एकोटी किको सिस्टम पॉण्ड लेक वेट लैंड रिवर एस्टूरी जैन ओशन यह जो और याद रखना एक और बात याद रखना जो क्रॉप फिल्ड होता है या एक्वेरियम होता है यह यूमन-made ecosystem है आपने human-made का मतलब क्योंकि क्योंकि जो घास के मैदान है वो तो नेच्रल है जैसे steppies, prairies, downs, wells, सवानाज है न यह सब क्या है यह तो natural grassland है लेकिन cropland जो बनता है वो मानव के द्वारा उसके द्वारा हस्त शेपित किया गया है है न तो यहाँ पर एक और point याद रखना आप लो एक और एंवारमेंट और एकस तू इन सिटू और एकस तू में क्या आंता रहे इस in सिटू वाट इस एक सिटू जो भी चीज पूर्ण तया नीचोरल है पूर्ण तया नेचोरल है जैसे फोर example National Park Wildlife Century यह हम ने के वलगेmaद उनको बंद किया उनको परिबद आवरन दिया कि यहां से लिके यहां तक कि यह बाउंडरी यह नेशनल पार्क है लेकिन उसमें मानव का हस्तशेप नहीं तो इनसिटू का मतलब यह होता है कि जब हम लोग फॉरेस्ट की बात कर रहे हैं जब हम लोग कोरल रीफ की बात कर रहे हैं जो पूरतया प्र निकल गार्डन की यदि हम बात कर रहे हैं एक्क्वेरियम की यह जो हम लोग घरों में एक्क्वेरियम रखते हैं मचलिया जिसमें रखते हैं हम लोग यदि बात कर रहे हैं क्रॉप लेंड की तो यह सभी क्या है एक्सिटू है और यह सभी इनसिटू है ना इनसिटू सबी लोग जितने भी बच्चे हैं वह प्लीज टाइम से आया करो यार सभी लोग और यदि लेट आयो तो शुरुआत से वीडियो जरूर देखना कि बीच में आने से कोई फाइदा नहीं मिलेगा कॉंसेप्ट चल रहे हैं एक अभी मैं बहुत सी टॉम्स की टॉम्स पर आ तो यह सारी बात है आपको समझ में आगे चलिए डिफ्रेंस बिट्वीन एकोलोजी एंवार्मेंट एंड हैबिटाट इसी पर तो हमको पढ़ना है तो यहां पर आपको पोर डेफिनेशन मिलने वाली है डेफिनेशन क्या है वह कैसे पूस्ते आमिर खान से प्रोफेसर आएगी एंवार्मेंट की और फिर आएगी हैबिटाट सबसे पहले एकोलोजी पे फिर पारिस्तिती की तंत्र पर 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 आवास पारिस्तिती चलो चारों ही डेफिनेशन को देख लेते हैं अबनी सिंग सभी सभी बच्चों का स्वागत है गुड आफ्टरून एवरीवन स्वागत है बेटा सभी का एकोलोजी क्या है एकोलोजी इस्टडी ओफ इंटरेक्शन अब एक्च्वल में क्या होता है आपको लेंग्वेज हू बहू लिखनी पड़ती है यहाँ पर जो डेफिनेशन वाला पार्ट है वह आप कोशिश करिए कि उसको आप दो तीन बार प आपस में इंटरेक्श कर रहे हैं और साथी साथ में जो सराउंडिंग्स है उससे भी यह जीव जन्तु इंटरेक्ट कर एकरिंग विदिन दे उको सिस्टम और एंवार्मेंट तो इकोलोजी इस टुड़ी ओफ इंट्रेक्शन मतलब यह पारस्तिति की तंतर एकोलोजी पर बड़ा टर्म है एकोलोजी में संपूर आवास का द्धियन कर रहे हम लोग जितने भी अलग-अलग प्रकार के आवास है फॉरेस्ट ग्रास लेंड डैजर्ट इन सब का वो एकोलोजी में आ रहा है इको सिस्टम पर्टीकुलर एक एको सिस्टम जैसे डैजर्ट इको सिस्टम अभी मैंने एक डाइग्राम दिखाया था ना इको सिस्टम का याद आ रहे नहीं यह डाइग्राम जो दिखाया था यह हैबिटाट अलग-अलग एको सिस्टम से जिसमें अलग-अलग प्रकास से च में लगातार एक साइकल बनी हुई है और यह मैंने आपको बताया था फंक्शनल यूनिट है फंक्शनल का मतलब कार्यात्मक यूनिट है फिर एन्वार्मेंट इस ग्रुप फी को सिस्टम एन्वार्मेंट में क्या होता है बहुत सारे एको सिस्टम का ग्रुप होता है उनको मिला जुला कर कहते है अर्वार्मेंट is a group of ecosystem and a habitat is a part of ecosystem और जो habitat होता है वो एक पार्ट होता है हिस्सा होता है ecosystem का yes or no तो यहां पर ecology is the study and interaction between organism ecosystem एक functional unit है environment is a group of ecosystem और तो आपको समझ में आगी बात क्या है सुनिए habitat जो है वो एक ecosystem का पार्ट है आपको साले difference क्लियर हो रहे हैं यहाप है बहुत important point है यह आपको यहाँ पर concept building हो रही है concept और जब आपका यह strong होते हैं यह वाले पार्ट जो आपको एक्चुल में clarity देते हैं यह strong है आप answer writing कर रहे हैं या फिर current affair पढ़ रहे हैं तो आपके दिमाग में इन सब चीजों की picture clear है एक दम क्या वापिस से देखिए ecology तो है interaction between organism और जो surroundings है उनके साथ ecosystem जो है वो functional unit है जो लगातर cycle चल रही है biotic है biotic वाली ठीक है environment जितने भी अलग-अलग ecosystem है उन सब के group को environment कह देते हैं और habitat is just a part of ecosystem यह सारी बात है clear हुई it is just a part of ecosystem चली एक प्रशन आपकी screen पर आया है तभी को इस प्रशन का आंसर मुझे देना है बता यह क्या होगा अभी हमने concept पड़ा है आप उस बिहाफ पर आंसर दे सकते हैं क्या can you tell me the correct answer here which one of the following is the best description of the term ecosystem a community of organism interacting with one another यह ecosystem है that part of earth which is inhabited by living organism क्या होगा बताई आपकी screen पर प्रशन आ गया है बताई क्या होगा का answer everyone you should participate in this question बताईये क्या होगा मैं एक बार पानी पी लेता हूं क्या होना ची आंसर बताईये very helpful session ओके हर मुहन नात जी thank you so much लेकिन पहले प्रशनों का answer तो बताईये c answer दे रहे हैं बाकी सभी answer दीजे थोड़ी देर पहले बताया था ecosystem क्या होगा बहुत यह अच्छा प्रशन है a community of organism interacting with one another केवल एक दूसरे से interact कर रही है community क्या वो एक ecosystem है क्या बताईये अभी पढ़ा है आपने पूरा detail में second statement है that part of earth which is inhabited by living organism ऐसा हिस्सा जहां पर जीवित living organism पाई जार ऐसा कुछ है गया a community of organism together with the environment in which they live वो community जो है environment के साथ में रह रही है environment का मतलब जो cycle और क्या the flora and fauna of the geographical area what will be the correct answer here अलग-अलग प्रशनों के answer उत्तर आये हैं दो answer नहीं हो सकते answer तो एक ही होगा so here the correct answer is c c होगा answer the correct answer will be c पारिस्थितिकी तंत्र में क्या होता है जीवों का जो समुदाय है community पारिस्थितिकी तंत्र एक बार फिर से आप दिलाओं मैंने अपनी previous classes में क्या बताया था मैंने अपनी previous classes में क्या बताया था बताओं एक बर ध्यान से सुनना ध्यान से सुनना बेटा सबसे पहले तो होता है एक individual जो विक्तिगत रूप से एक कोई species का एक एक कोई भी जानवर जैसे मानव मैं मुझे मान लीजिए है न आप लोग अपने आपको मान ली उन इंडिविज्विज्व से मिलकर बनती है population पॉपुलेशन से मिलकर बनती है community और community से मिलकर बनता है ecosystem तो वैसे भी answer तो आई रहा है और ecosystem से मिलकर बनता है बायोम और बायोम से मिलकर बनता है biosphere यही तो बताई थी पूरी गनित बताई थी कि नहीं है न तो इंडिविज्वल इंडिविज्विज्व के बाद में पॉपुलेशन आपके बीच में दिव्यानशी चंद्रा मैं भी आई हुई है क्या बात है दिव्यानशी मैं भी है आपके साथ में मैं ने भी answer correct दिया है बहुत अच्छा कोश्चन था लेकिन देखिए कभी भी हम topic को पढ़ रहे है न उसके साथ साथ डेली मेरी जो environment ecology की य सबसे पहले रिशी कुमार उसके बाद बबली बबली के बाद में फुलित खोकर दिव्यानशी चंद्रा मैंने सी दिया है करेक्ट अवनी और अवनी और फुलित खोकर क्या बहुत बढ़िया यहां से आपको एक व्यक्ति इंडिवीज्यल मैं इतने दिनों से जो environment पढ़ा आपको मैंने कई बार यह डाइग्राम बना दिया है इंडिवीज्यल से मिलके बनता है population पॉपूलेशन जन संख्या एक पर्टिकुलर स्पीशीज की जन संख्या जन संख्या से मिलके बिनता है community एक एक इस्थायन विशेश पर पाए जाने वाली अलग-अलग प्रकार की स् है जैसे जंगल में शीर बाग लॉमडी हिरन सब कुछ है वो और बहुत सारी कम्यूटी जी जो की इंट्रेक्ट कर रही है अपने पर्रयावरन से एको सिस्टम है जब वो पर्रयावरन से इंट्रेक्ट कर रही है और आयूशी शुकला यस माफी चाता हूं बेटा आयूशी शुकला ने भी सही आंसर दिया उपर सॉरी बेटा कोई बात निए डोंट फिल अदर्वाइस हैना सी सी इस दे करेक्ट आंसर यस सी फॉर काट ओके डी फॉर डॉग एफ और एपपल बी फॉर बढ़िया बहुत बढ़िया और फिर बायोम और यह एजट क्लियर चलिए यह तिंग यह सारी बात आपको एकदम क्लियर हो गए हूंगी यह सब नो तो सी विल बीदा करेक्ट आंसर है यहाँ पर सी जो है वो स इंट जो टॉपिक है उस पर डिस्कॉशन कर लेते हैं थोड़ा सा है गुड़ आफ्टनू सर और एवरिवन गुड़ आफ्टनून मैं नमस्कार है चलिए गुड़ आफ्टनून तो आप लोगों को पता है न एक एक बात बताता हूं मैं आपको की मैं का दो बज़े सेशन आता है टू पी एंपर मैं का टू पी एंपर सेशन आता है दो बज़े डेली है ना इसी अध्या 24-7 आईएस के चैनल पर मैं आपको एक बाताएंगे ने क्या मैं दो बज़े इस पर येना आई तिंक आयएस पर है और चार बज़ें सीक्यू श्टेट पीस के चैनल पाप ल लोग सबी फेकल्टी एक दूसरी क्लास में जाते आते रहते हैं क्या बात हैं इंडिवीज्व से population population से community community से ecosystem ecosystem से बायोम और बायोम से बायो स्फियर जा बात है तो यह हमारे ecology के चैंश अलग-अलग organization है चैंश अलग-अलग organization यह है ठीक है तो यहां पर देखिए a community of organism interacting with one another जब कोई community of organism अलग-अलग जीव जन्तु है वह इंट्रेक्ट करती एक दूसरे से उसको कहा जाता है ecological community वहां की ecological community कहा जाता है that part of earth which is inhabited by living organism वह भाग जहां पर जीवित जीव जन्तु रहते हैं उससे bio sphere कहा जाता है क्यों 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 कि बायोस्प्यर में जल मंडल-स्थल मंडल और वायू मंडल tीनो होते हैं चल मंडल इस्थल मंडल और वायू मंडल तीनो होते हैं a community of organism together with the environment in which they live वो ecosystem गयाता है a community of organism together with the environment पर्यावरण के साथ साथ वो ecosystem कलाता है अभी मैंने आपको बताया था ecosystem क्या है अभी आंसर बताया ना मैंने question कहा community जो पर्यावरण के साथ relation कर रही या लग अलग एक forest के अंदर community है वो interact कर रही है पर्यावरण के साथ तो वो एको सिस्टम है हिंदी में भी आपको दिया गया है उम्मीद करता हूं यह सारी बातें आपको समझ में आई होंगी यह सर नो यह सर नो बताइए यह सर नो यहां पर आपको छोटी-छोटी क्रिस्प डेफिनिशन दी गई है यह आपके लिए बहुत इंपोर्टेंट जैसे एंवार्मेंट क्या है यहां पर फ्लोरा एंट फोना ऑफ जोग्राफिकल एरिया एक पर्टिकुलर इस्थान विशेश पर पाई जाने वाले अलग-अलग पेड़ पौदे जीव जन्तु वह जैब विवित्ता बायो डाइवर्सिटी कहलाता है एंवार्मेंट क्या है कैन एंवार्मेंट जो भी हमारे आसपास का पर्यावर्न है एनिटिंग जो भी चीज वह सभी एंवार्मेंट है बायो स्फियर का होता है जहां पर इस्थल मंदल जल मंदल वायू मंदल तीनों होते हैं डाट रिजन विच सपोर्ट लाइफ वह शेत्र जो हमारे प्रत्वी पर जीवन को सपोर्ट करता है वो बायो स्फियर कील उत भी होता है एर्या वेर अर्गर पर वह एर्या जहां पर वह ऑर्गर जीव प्रोड्यूसर भी होते हैं जो पादक हैं कंजूमर भी होंगे डिकंपोजर भी होंगे जो चीजों को सुक्ष्म रूप से तब्दिल करें एंड देर रिलेशनशिप टाइन टाइनी एंवार्मेंट इस फंक्शनल उनिट आफ एंवार्मेंट इको सिस्टम इस वैर इंपॉर्टेंट है न इको सिस्टम शब्द किस ने दिया था एजी टैंसले ने 1935 में एजी टैंसले के द्वारा इको सिस्टम टर्म दिया गया था 1935 में एजी टैंसले के द्वारा ये शब्द दिया था बहुत लेट आते हो आप लोग जबकि आपको पता है मैंने कितनी बार अपने टाइमिंग को अनौन्स किया है आपको लेकिन आप लोग कभी टाइम से नहीं आएंगे मैंने कई बार बताया 11 एम पर तुरंत जुड़ जाएए और शाम को 9 PM पर जुड़ जाएए लेकिन आप लोग कभी टाइम से नहीं आते हैं और फिर कॉंसेप्ट जो है वो बिल्ड कैसे होगा आप लोगा एजी टैंसले यस बहुत बढ़िया तो इसके बाद में बात आ रही है एकोलोजी क्या है ये तो पूरा अध्यन है जो इको सिस्टम में इंट्रेक्शन हो रहा है न एनवायरमेंट का कम्यूनिटी का एनवायरमेंट से जो इंट्रेक्शन हो रहा है वो उस पूरे का अध्यन एकोलोजी कहलाता है और एकोलोजी शब्द किस ने दिया था एकोलोजी शब्द किस ने दिया है कार्ल रिटर तो ecology के father है और अर्नेस्ट हैकल ने ecology शब्द दिया है तो मैं एक बार फिर से आपको बता देता हूँ देखिए एक तो सक्ष है कार्ल रिटर राइट कार्ल रिटर इन्होंने इनको बोला जाता है father of father of ecology ठीक है पहला point दूसरा point आ रहा है अर्नेस्ट हैकल इन्हें कहा जाता है इन्होंने ecology जो शब्द बनाया है ecology शब्द वो इनके द्वारा दिया गया और तीसरा point क्या है इनके द्वारा इको सिस्टम टर्म दी गई है टर्म इको सिस्टम टर्म इनके द्वारा दी गई है यह याद रहेगा कुछ basic point और भारत में father of ecology पादर इंडियन आगे लिख देता हूं इंडियन पादर ओफ इकोलोजी वो कौन है राम देव मिश्र यह कुछ नाम आप लोग याद रखना समय समय पर यह नाम आते रहेंगे हम लोग बहुत सारी चीजों पर discussion करते रहेंगे इसी प्रकार से है ना तो यह सभी नाम आपको याद रखने हैं तो यह है पूरा अलग अब कॉम्पोनेंट वगरा पर बात करेंगे लेकिन मैं एक बात और कह दूँ आपसे कि यार इसी प्रकार से डेली क्लासे देख लिया करो 11 एम पे नैनो टेक्नलोजी लगबग फिनिश कर दिया मैंने डेटेल में क्लास लिया है वन पी एम पर एन्वार्मेंट इकोलोजी की बेसिक क्लास स्टार्ट हुई है और नाइन पी एम प्लीज और डूलाइक और शेर एवरीवन मैं आपको छोड़ी से रिक्वेस्ट कर रहा हूं प्लीज लाइक एंड शेर कर देना वीडियो को प्लीज और एक और चीज आपको यहां पर जो इसकी PDF फाइल है इसकी जो PPT फाइल है PPT वह कहां पर मिलेगी PPT आपको वह मिलेग आपको एक टेलीग्राम चैनल है आई एस पीसी एस बाई अड़ा 247 यह टेलीग्राम चैनल है बेटा तांधान से सुन लो आपको नोट्स मेटीरियल कहां पर मिलेंगे एक बार कमेंट में लिखके बता दो यहां पर PDF पीपीट आपको मिल जाएक जो मैंने इतनी महनत करके आपके लिए बनवाई है यह पीपीटी मैटीरियल जो है वह आपको नोट्स के तौर पर मिल जाएगा इस चैनल पर तो एक बार टाइमिंग याद रखेंगे एक बार टाइमिंग बताना क्या क्या टाइमिंग है और क्या आप में से कौन-कौन बच्चा शेयर करने वाला है लायक करने वाले वीडियो को ये कझंफिंड कर sellers कर दीजे कौन-कौन बच्चा टैलिग्राम पर और अलग-अलग चैनल पर वीडियो को शियर करने वाला एक बार गल्पर कर-ठर तो यहाँ पर हुई आज की कहानी समाप है न और कंफर्म करिए एक बार बेटा आज का दिन बहुत खास है क्योंकि आप लोगों की बदोलत आज की तारिक में हम जो हैं बन चुके हैं एक बहुत बड़े परिवार का सदस्य और वो ये कि जो लगबग 17-18 महिने पहले जो चैन जैन्वन हो गुरुजी थैंक यू सो मच थैंक यू बेटा एवरीवन थैंक यू सो मच सभी का बहुत बहुत धन्यवाद शुक्रेदा आप लोगों का आदाब और आप सभी को शुभाशीश आप इसी तरसे पढ़ते रहिए बढ़ते रहिए मुस्कुराते रहिए खुश मैं हमेशा से एक बात करता हूं समय से ज्यादा कीमत है कॉंसेंट्रेशन की आपके लक्ष के प्रती आपके समर्पन और डिवोशन की वह आप लगा लेंगे ना बस उसी दिन आप सफल हो जाएंगे तो वीर फटह क्या बात है फटह कर हर मैदान फटह और यह मैदान फटह बात अभी होगा जब आप कर्मो की कलम को अपनी टाकत को यूप्स और स्टेट PCS में तो आप केवल और केवल एकी चीज से सफलता प्राप्ट कर सकते और वह आंसर राइटिंग आंसर राइटिंग आंसर राइटिंग आफ पर यह लाइफ है ना वही आपके लिए रामबा मिल जाए इस प्रकार के कोर्से जिसमें हमारे फेकल्टी दें बहुत सिंसिरली महनत और और अपने अफ़र्ट के साथ पूरी टीम नोट्स वगयरा सब कुछ कंपाइल करके आपको प्रोवाइड करते हैं मेंटर्शिप गाइडेंस यहाँ पर आपको जितने भी हमारे अप तक के बैचे वह इसमें मिल जाएंगे रिकॉर्डिंग लाइव दो तीन बैच चलते हैं वह क्लास लाइव छेचे गंटे साथ साथ गंटे की क्लासे आने वाले रुपे में तो शायद आप एक यह दावत भी करने जाएं तो भी 400 रुपे लगेंगे 400 रुपे में आपको 200 गंटे के लाइव एंसी आटी इसकी क्लासेज मिल भी है आप इसमें मुझे अंकेट सरको दिपेश सरको और आर्टी मिश्रा नायम के कंप्लीट एंसी आटी कोर् से 400 मेंस के आंसर राइटिंग के आपको प्रैक्टिस कराई जाएगी आपको मेल पर फीडबैक भेजा जाएगा आपके आंसर को चेक किया जाएगा यह बैच 5400 रुपे में आपको मिल जाएगा यह है वो काबीले तारीव बैच जो सेलिब्रेशन के कारण ओफर आज के लि अपनी तयारी में अपनी तयारी में जब हम लोग सिंसियर एफट करते हैं तो डेफिनिटली आप बहुत आगे जाते आज के सेशन को मैं रोकता हूं यहीं और यदि आपको चाहिए कि कैसे आप अड़ा 247 एप की मदद से आप इन कोर्षिज में रोल कर सकते हैं तो आप ज सबी कोर्से आपको एक जगे मिल जाते हैं महापैक ले लिजिए यूपियसी में जाके महापैक और यह कोर्स आपको 49,999 का नहीं मिलेगा यहाँ पर आप लोग कूपन कोड़ अप्लाई कर दीजिए वाइप पांसो तरासी वाइफाइव एट त्री यह कूपन कोड़ आप सब्सक्राइब की मदद से आपको इतने का भी नहीं मिलेगा आपको कुछ कॉइंस मिल जाएंगा 8700 मिल जाए अड़ा 247 के स्टेट PCS के बैचेज भी हैं उनको भी अप केवल आज आज के लिए हैं कल से यहींо का कूर्स 999 का मिलेगा आज ये कोर्स लगबग 420-430 में आपको मिल जाएगा NCRT का कोर्स 420 में मिल जाएगा वाइ 530 लगा कर अभी का भी अभी का भी परचेस कर लीजिए NCRT का कोर्स complete NCRT के आपको नोट्स वगएरा सब कुछ मिल जाएगा नहीं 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 आपको 200 घंटे की क्लासेज मिलेंगी और इसकी वैलिडिटी होगी बेटा वन इयर की एक साल की वैलिडिटी के साथ में एक साल की वैलिडिटी के साथ में आपको आज की डेट में लगबग 400 और कुछ रुपे का मिलेगा लेकिन वैसे 999 का मिलता है तो आज के सेशन को मैं रोकता हूँ यहीं इसी प्रकार से पढ़ते रहिए बढ़ते रहिए कीप लणिंग कीप पहुचिंग अड़ा 24-7 गॉद ब्लेस यू आल जैहिंद कीप ब zorते रहिए बढ़ते बढ़ते रहिए बर्लेस यूद दोड़ते रहिए बढ़ते बना घ्रकार से वार्द कार च्राव यूद नहां है। झाल झाल